नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल टेक्टू गलाइड में और आज मैं आपको बता रहें जा रहा हूं कि आप Redmi Note 5 Pro से कैसे 4K वीडियो शूट कर सकते हैं और देखते रहें इस वीडियो को अंत्रक ताकि आप पूरी तरीके से 4K वीडियो शूट कर सकें Redmi Note 5 Pro से और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे यूट्यूब चैनल टेक्टू गलाइड को और प्रेस करें बेल आइकन को ताकि मिल सकें आपको मेरे लेटेस वीडियो सबसे पहले तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को दोस्तों Redmi Note 5 Pro से 4K वीडियो शूट करने के लिए आपको एक एप्लिकेशन डाउनलोड करनी होगी जिसका नाम है ओपन केमरा एप तो इसको आपको ओपन करना है ओपन करने के बाद आपको सेटिंग्स में जाना है दोस्तों सेटिंग्स में आने के बाद आपको वीडियो सेटिंग्स के अंदर जाना है वीडियो सेटिंग्स में जाके आपको वीडियो रेजिलूशन का ओप्शन दिख रहा है उसमें आपको हाइस्ट रेजिलूशन 4K का मिलेगा तो आप 4K पर 4K video सेलेक्ट करने के बाद अप अनेबल video stabilization को भी कर दीजिए जिससे आपकी video stabilized हो जाएगी आप video के frame rates भी decide कर सकते हो जैसे कि 60 frame rates और जो भी आपको चाहिए और आप video की जो length है उसको भी decide कर सकते हो कि आपकी file size किस size में हो तो यह आप देख सकते हो यह सारे option आपको camera option इसी option मे मिल जाएंगे दोस्तों यह एक 4K वीडियो सेम्पल जो ओपन कैमरा एप से शूट किया गया है Redmi Note 5 Pro में तो धन्यवाद दोस्तों मेरी इस वीडियो को देखने के लिए मिलता हूँ आपसे अगली एस ही एक लेटेस्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए जय जवान जय किसान